पुत्री कश्मीर के बांदीपूरा के गुलशन चोंग पर आतंकियों ने पुलीस तल पर हमला किया जिसमें दो पुलीस कर्मियों को शहादत परतान हुई है आपको बता दे कि इसकी जानकारी खुद जमो कश्मीर पुलीस के द्वारा ट्वीटर हैंडल से दी गई है साथी साथ बताया जा रहा है कि आतंकियों द्वारा जो है गुलशन चोंक में एक पुलीस दल पर गोला बारी की गई जिसमें दो पुलीस कर्मियों को गोली लगी थी जिसमें बताया जा रहा है कि इसमें दोनों ही कॉंस्टेबल हैं जिनके नाम मुहम्मद सुल्तान और फ्याज एहमद हैं जिन्होंने अपनी ड्यूटी के दोरान जो है ये शहादत परान की है और जिस तरीके से अगर बात की जाए तो पूरे इलाके में अब गेराबंदी कर हमलावरों को पकड़ने के लिए बड़े पैमाने पर तलाशी अभ्यान शुरू कर दिया गया है और कोशिश की जा रही है कि जल्द से जल्द हमलावरों को जूंड कर मोद के गाट उतार दिया जाए झाल झाल झाल